Welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ध्यान दीजिएगा, the area of the base of a right circular cylinder is 616 centimetre square. तो ये क्या दे दिया है, एरिया ऑफ द बेस दिया हुआ है। एरिया ऑफ द बेस मतलब कि ये वाली एरिया दे दिया है, ये पूरा जो है, ये जो एरिया है इसका अमाउंट दे दिया है 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, कह रहा है कि and its height is 2.5 centimetre, और इसका जो height है, ये जो height है वो दे दिया है 2.5 सेंटीमीटर cylinder का। और बोल रहा है कि find the curved surface area of the cylinder. तो इसका बताना है कि curved surface area क्या होगा, मतलब इसके ये जो चारों तरफ का जो ये curved surface area होता है वो पूछ दिया है। तो करेंगे क्या, यहाँ पर हमें पहले Radius फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि height तो फाइंड है हमें, हमारे पास फॉर्मूला होता है curved surface area का टू पाई आर एच, तो Radius तो नहीं दिया हुआ है डायरेक्टली, यहाँ पर height दे दिया है, तो हम पहले Radius निकालेंगे। तो Radius के लिए क्या करेंगे, इसका एरिया दिया हुआ है बेस का, तो बेस का एरिया दिया हुआ है, तो हम इसका सेंटर यहाँ मान करके ये Radius यदि मानते हैं आर, तो इस आर की वैल्यू निकालेंगे पहले। ये आर, आर होगा क्या, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो इस आर के लिए हम क्या करेंगे, pi r square equal to इतना प्रूफ कर देंगे, इक्वल टू कर देंगे, फिर हमें आर की वैल्यू मिलेगी। सॉल्यूशन सिंस दिया हुआ है area of the base, area of the base of the cylinder is equal to क्या दिया हुआ है, 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर फार्मूला यूज करेंगे तो ये होगा pi r square equal to 616 centimetre square. अब यहाँ पे पाई की वैल्यू तो कुछ दिया नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ पर ट्वेंटी टू बाई सेवन रख सकते हैं, into r square equal to 616 centimetre square. अब यहाँ पर ये कुछ कटेगा नहीं, यहाँ पर आर स्क्वायर इक्वल टू इन दोनों को ट्रांसपोज करना पड़ेगा राइट हैंड साइड में। तो देखिए यहाँ पर सेवन से क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है ट्वेंटी टू में, तो सेवन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ट्वेंटी टू से डिवाइड करना होगा। मीन्स यदि हम ट्रांसपोज करेंगे तो मिलेगा six six hundred sixteen into seven, ऊपर मल्टीप्लाई हो गया, अपान डिवाइड हो जाएगा ट्वेंटी टू से, ठीक है, सेंटीमीटर आ जाएगा, अब सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, सॉरी। यहाँ पर क्या कटेगा, अब इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन से कटा दीजिए, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव और सिक्स बचा सिक्सटी सिक्स हो गया, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, फिर दो से कटेगा टू वन जा टू, ये कटेगा तो टू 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 जा फोर और वन टू एट जा सिक्सटीन, तो ये आ गया आपका अब यहाँ पे आ गया आपका R square equal to twenty eight multiplied by seven centimetre square. अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ट्वेंटी एट और सेवन को कभी मल्टीप्लाई मत करिएगा, डायरेक्टली यहाँ पे फैक्टराइज कर दीजिए इन दोनों को। तो आर बराबर यहाँ पे स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं आप, तो स्क्वायर रूट निकालेंगे तो ट्वेंटी एट को फैक्टराइज कर दीजिए तो मिलेगा आपको सेवन फोर जो होता है ना, तो two into two into seven तो है ही यहाँ पर, तो seven into two into two हो गया, इंटू सेवन हो गया, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे रहेगा ही मल्टीप्लाइड में। तो इन दोनों में से पेयर बना करके निकाल लेंगे। तो सेवन का देखिए यहाँ यहाँ पेयर बन रहा है, ये पेयर, और एक टू टू का बन रहा है यहाँ पर, और सेंटीमीटर स्क्वायर तो है ही। तो क्या निकल जाएगा, सेवन इंटू सेवन मतलब सेवन निकलेगा एक, और टू निकलेगा, और यहाँ पर सेंटीमीटर, मतलब कि हो गया सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो फोर्टीन सेंटीमीटर क्या है, Radius आ गया। तो Radius जब आ गया तो हम निकाल सकते हैं curved surface area. So curved surface area of the cylinder equal to two pi R H, formula होता है, इसमें रख लेंगे two into twenty two by seven, ये आप पाई की वैल्यू इंटू आर की वैल्यू कितनी है, यहाँ निकला अभी फोर्टीन इंटू एच, एच आपका है टू पॉइंट फाइव, यहाँ पर दिया है ना एच, ओके। अब सेवन से कटाइए, सेवन सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, अब ऊपर मल्टीप्लाई करना है केवल। तो देखिए यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें टू पॉइंट फाइव में तो ये फाइव हो जाएगा, क्योंकि टू पॉइंट फाइव का दोगुना क्या होता है, फाइव होता है। तो फाइव और फाइव आ जाएगा। अब फाइव से इन दोनों को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे टू से तो कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा, और टेन से ट्वेंटी टू में मल्टीप्लाई कर देंगे आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी। तो टू हंड्रेड ट्वेंटी क्या आ जाएगा, centimetre square. This is the surface area of the curved surface area of the cylinder. Okay, thank you so much for watching, bye.